सबको जय मसीह। आज सबसे पहले हम सबको जीवित परमेश्वर को लाखों धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि आज तक हम सबको सुरक्षित रखा और आज का इस शुभ दिन को देखने का मौका दिया। इसका साथ साथ आज जितना हम सबका बीच में फास्टिंग एंड प्रेयर प्रोग्राम में शामिल है, आप सबको भी धन्यवाद देता हूँ। आप सबका ऊपर में परमेश्वर का दया और आशीष हो। आज मैं परमेश्वर का वचन Isaiah chapter 43 verses 18 and 19 को लेते हुए थोड़ा बताना चाहूँगा। यहाँ में कहा है, Forget the former things, do not dwell on past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. हम सब ये वर्सेस को देखने से जब इजरायली लोग दुख तकलीफ में था, उसी समय में परमेश्वर ने प्रोफेट आइजिया का द्वारा इजरायली लोग को बोला कि जितना पुराना जो चला गया उसको भूल जाओ। जो दुख तकलीफ आप लोग पहले झेला उसका ऊपर में सोचते मत रहो, क्योंकि आप सबके लिए हम कुछ नया ले आ रहे हैं। जो आप लोग जंगल में दुख तकलीफ करके भटक रहा था, उसी जगह से हम अच्छा रास्ता निकाल दे रहे हैं। और जहाँ में आप सबका बंजर जमीन था, उसमें से पानी निकालने दे रहा है। ये वर्स क्या बताना चाह रहा है बोलने से, इजरायली लोग का दुख तकलीफ को लेते हुए परमेश्वर ने कहा है कि उस दुख तकलीफ का बीच में हम आप सबके लिए अच्छा निकाल दे रहे हैं। उसी दुख तकलीफ में एक अच्छा रास्ता निकाल दे रहा है, वही बताया। और ये आज हम सबको भी यही वर्स द्वारा परमेश्वर बताना चाह रहा है कि इस नया साल में हम सब एक नया इंसान बन के आगे बढ़ना चाहिए। जितना गया हुआ साल में हम सब का बीच में कुछ दुख भी आया होगा, कुछ तकलीफ भी आया होगा, कुछ परेशान भी आया होगा, वो सबको भूलने के लिए बोला, क्योंकि परमेश्वर ने कहा इस साल हम सब के लिए वो एक अच्छा रास्ता निकाल दे रहा है। हम सब जंगल जैसा खराब रास्ता से गुजरने से भी उस बीच से परमेश्वर ने कहा है कि हम रास्ता निकाल देगा। और हम सब का जमीन में कुछ निकाल नहीं पाके बंजर जमीन बनने से भी उसमें एक स्प्रिंग निकालने देके, पानी निकालने देके उस जमीन को एक फर्टाइल जमीन बना देगा बोल के उन्होंने वचन दिया। और हम सब जानता है कि परमेश्वर का वचन अटूट होता है, वो कभी झूठ नहीं होता। तो इसलिए इसी वचन को हम सब विश्वास करके इस नए साल में आगे बढ़ना है। आगे बढ़ते हुए एक हम सब अच्छा इंसान बन के, एक एग्जाम्पलरी क्रिश्चियन बन के आगे बढ़ने के लिए कोशिश करना है। अगर इस साल में हम सबका बीच में जो भी दुख हो, तो जो भी तकलीफ आए, उसको भी परमेश्वर का साथ होके हम सब ट्रायल एंड टेम्पटेशन को ओवरकम करें और कर सके। क्योंकि Isaiah 43 verse 2 में हम सबको परमेश्वर ने बताया, जब हम सब गहरा समुद्र से होते हुए गुजरेगा, उसी गहरा समुद्र का बीच से हम सबको रास्ता निकाल देगा। और जो आग जल रहा है उसी बीच से हम सब निकालने से भी हम सबका आग से जलने नहीं देगा और उसी आग द्वारा हम सबको दुख तकलीफ नहीं देने देगा। और फिर उन्होंने कहा, हम सबका बीच में जो भी ट्रायल एंड टेम्पटेशन आए, परमेश्वर हम सबका साथ होगा, होते हुए हम सबको ताकत देते हुए उसी ट्रायल एंड टेम्पटेशन को ओवरकम करने का शक्ति देगा बोल के वचन दिया है। और अगर 43 का वर्स 5 को देखने से यहाँ में परमेश्वर ने बोला, हम सबको डर मत लगो, क्योंकि हम आप सबका साथ है।
हम सब ये सोच के देखना है, अगर परमेश्वर हम सबका साथ है तो, परमेश्वर हम सबको डर मत लगो बोल रहा है तो हम सब क्यों डर लग, लगेगा? तो हम सब इस साल में बिना हिचकिचाए, बिना डर लगे परमेश्वर का इच्छा में, परमेश्वर का चरणों में रहते हुए जो परमेश्वर ने हम सब के लिए रास्ता तैयारी कर दिया, उसी रास्ता से आगे बढ़ के हम सब गुजरना है। उसी रास्ता से आगे बढ़ते हुए जो भी हम सबका आर्टली वर्क है उसको भी सक्सेसफुली हम लोग कर सके। इसका साथ साथ हम सबका स्पिरिचुअल लाइफ को भी, आत्मिक जीवन को भी परमेश्वर का इच्छा से रहते हुए आगे बढ़ के एक अच्छा आत्मिक जीवन को बना के आगे ब-, बढ़ सके। तो इसीलिए हम सब इस न्यू ईयर में अपना आप को तैयारी करके आगे बढ़ना है कि ये साल 2021 को हम सब परमेश्वर का इच्छा से आगे बढ़े। और फिर से हम दोहराता है कि जो 2020 में हम सब हुआ खराब, उसको कभी अपना दिल में, अपना दिमाग में नहीं रखना है। वो सबको भूलते हुए हम सब एक नया ज़िंदगी और अच्छा ज़िंदगी शुरू करना है। अच्छा ज़िंदगी शुरू करते हुए हम सब परमेश्वर का इच्छा में आगे बढ़ के, ताकि परमेश्वर का आशीष को हम सब इस सांसारिक जीवन में भी मिले। उसका साथ साथ यहाँ से हम सब गुजरने का बाद भी बाद में हम सब परमेश्वर का इच्छा में रहते हुए जो एटर्नल लाइफ परमेश्वर ने प्रॉमिस किया, वही एटर्नल लाइफ को हम सब मिल सके। फिर second Corinthians chapter 5 verse 17 में हम लोग को बोला, Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here. ये वर्स में हम सबको बोला कि अगर आप परमेश्वर में है तो आप आज एक नया क्रिएशन है, आपको नया जीवन दिया हुआ है। जितना पुराना था उसको भूल जाओ, क्योंकि आप एक नया है। तो इसीलिए जितना पुराना जमाना का जो भी हम लोग करता था, जो भी पाप में करता था, जो भी ख़राब काम करता था, वो सबको भी हम सब भूल के इस नया साल एक नया जीवन, नया ज़िंदगी और एक अच्छा इंसान बन के, राइचियस इंसान बन के आगे बढ़ना है। आगे बढ़ते हुए अपना फेलोशिप में, अपना चर्च में, अपना घर परिवार में और अपना समुदाय में भी एक एग्जाम्पलरी इंसान बन के आगे बढ़ सके। और इसका साथ साथ परमेश्वर का महिमा भी हम सब द्वारा कर सके। जितना आज ये वचन को सुना, आप सबका ऊपर में परमेश्वर का दया और आशीष हो। मैं यहीं ख़त्म करेंगे। आमीन।